आज सुभा से ही हम लोगों को ये दुखद समाचार के प्रतिक्रियाएं चल रही हैं. मैं बताना चाहता हूँ इश्वर का देखिये हम पर कितनी बड़ी अनुकमपा है कि लता जी के साथ पिछले ही वर्ष हम हिंदुस्तानी नाम का गाना हमने गाया है. श्री अमिताब बच परिवार है और वो लता जी का एक तरह से परिवार ही है. तो इस तरह के जब हमें संजोग मिला तो मैं बहुत ही गदगद था. इश्वर ये संयोजन है कि देखिये कल सरस्वती पूजा थी, आज उनकी विदाई हो गई. और लता जी के लिए बस मैं यही प्रातना करूंग कि यह परमात्मा आप एक जोती थी, जोतिर्मय करने के लिए इस भारत को आई. भारत में जब तक मनुष्य जाती जीवित रहेगी, प्रेम करना आपके गानों से सीखेंगे, भक्ती करना आपके गानों से सीखेंगे, और सीखते आये हैं, सीखते आये हैंगे, और ये मिला तो मैं अपने आपको भी परमभाग्यवान मानता हूं इस तरह की आत्मायें इस तरह की विभूतियं इस तरह थी भाज उनकी विदाई होई है एक और संयोग जुड़ा हुआ है प्रदीप जी ए मेरे वतन के लोगों कविवर प्रदीप जी मध्यप्रदेश में जन्में हुए ए मेरे वतन के लोगों जरा आँख में भरलो पानी आज उनका जन्म दिन भी है इत्तफाक की बात देखिए स संयोग देखिया आप कि आँख में भरलो पानी पूरे विश्व की आँख में पानी आ गया है और पीड़ा से व्यतित है पूरा विश्व पूरा देश पूरे देश का आम और खास सब क्यों कि लता जी हमारे बीच अब नहीं रही परनतु उनकी क्रत्य उनके सत्य उनकी क् जब परमभक्ती, जब प्रेम, जब वातसल्य, जब लोरी, जब प्रभुभक्ती, देशभक्ती है मिरे इश्वर, हर प्रसंग पर प्रासंगिक होने वाली कुछ आवाजों में लताजी अग्रगण्य रहेंगी, वो मुखर रहेंगी, तो वो एक देवी का अवतार थी, परमात्मा में विलीन होई है, हमारी प्रार्थना है कि उनको सद्गती मिले उनकी दिव्यात्मा को, और समस्त पीड़ा जो जेल रहे हैं, परिवार के लोग, देश के लोग, विश्व के लोग, जो उनको प्रेम करते थे, जो उनके प्रशं हस मिले, साहस मिले, हर योग.